नमस्कार किसान भाइयों, मैं Nikhil Singh सेमनिस कंपनी से टेरिटरी मैनेजर हिमाचल प्रदेश। तो आज हम दोबारा इस आभासीय कार्यक्रम में जुड़ गए हैं जो कि सेमनिस हिमाचल की हमारी एक प्रस्तुति रहती है। आप लोगों को समझाने के लिए, बताने के लिए कि जो हमारा नया प्रोडक्ट है या जो हमारा प्रोडक्ट है उसकी जो फील्ड परफॉर्मेंस है कैसी रही। पहले ये श्रृंखला का दूसरा भाग है। पहले भाग में हम जुड़े थे मंडी डिस्ट्रिक्ट में ही, आपको हमने बरसाती गोभी मेघा के बारे में जानकारी दी थी। आज जो है, आज का दिन इसलिए भी खास है क्योंकि हम आपके सामने एक नया प्रोडक्ट लेके आए हैं जो कि क्रॉप रेडिश मूली की फसल का प्रोडक्ट का नाम है White Mosaic. तो स्टार्ट कार्यक्रम स्टार्ट करने से पहले ज़रूरी सूचना कि वैश्विक महामारी का दौर चला हुआ है। कोरोना से अभी भी हमारी जंग चल रही है, खासकर हिमाचल में बीते कुछ दिनों में केसेस दोबारा बढ़ने लग गए हैं। आप लोगों से अनुरोध है, सरकार द्वारा जारी की गई सभी गाइडलाइन का सख्ती से पालन करें, मास्क पहन के रखें, हाथ धोते रहें, सैनिटाइज़र का उपयोग करें, आप भी उपयोग करें और दूसरों को भी प्रेरित करें कि वो सावधानी बरतें। तो कार्यक्रम ये स्टार्ट करने से पहले आज का मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारी जो कंपनी है बायर सेमनिस, बायर जो है पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका जो वेजिटेबल सीड डिवीज़न है उसको सेमनिस कहते हैं। तो बायर जो है, आप जानते हैं कि पूरे विश्व में सबसे बड़ी कॉन्ग्लोमरेट है, सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो एग्रीकल्चर में कार्यरत है, साथ ही साथ ये फार्मास्यूटिकल्स में भी है। तो जब भी हम एक ब्रांड की बात करते हैं, कभी भी जब कोई कस्टमर जाता है कोई प्रोडक्ट खरीदने, तो हमेशा एक ब्रांड की बात होती है। तो ब्रांड वैल्यू अगर बायर सेमनिस की हम देखें तो ये एक research research and development based company है जो कई दशकों से अपने प्रोडक्ट लाती जा रही है। हिमाचल की बात करें तो फाल्गुनी, जीवोंट, एक तरह से ये प्रोडक्ट किसी इंट्रोडक्शन के परिचायक नहीं है, इनको कोई इंट्रोडक्शन नहीं चाहिए, किसानों का विश्वास इन पे बना हुआ है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि दशकों से जो रिसर्च चली आ रही है उसके बाद ये किसानों, ये कंपनी जो है किसानों के पास प्रोडक्ट लेके आती है। तो किसान जब भी इस कंपनी के पर्टिकुलरली जो प्रोडक्ट हैं विश्वास के साथ खरीद सकते हैं। जब खरीदते हैं तो एक विश्वास है, एक ब्रांड वैल्यू है, बेझिझक उस पर उनका चुनाव कर सकते हैं। तो आज की अगर आपको जो स्थिति बताएं तो दिसंबर एक में, आज की तारीख है दिसंबर एक, हम आपको बताने वाले हैं नए प्रोडक्ट के बारे में। प्रोडक्ट का नाम है White Mosaic. इसके हमने डेमो दिए थे, पिछले साल भी डेमो दिए थे, इस साल भी डेमो दिए, और कमर्शियली भी हम इसको लॉन्च कर चुके हैं हिमाचल प्रदेश में। Punjab, even all over India ये White Mosaic प्रोडक्ट बिक रहा है। हिमाचल प्रदेश में पिछले दो साल से हम इसको कमर्शियल कर चुके हैं। तो इसके बारे में अगर हम बताएं आपको तो दोस्तों, अगर मूली जब किसान उगाता है तो उसमें जब अगर हम मार्केट वैल्यू के टर्म्स में बात करें तो सबसे पहले वो देखता है कि मूली की जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है। तो मूली जो हमारी आती है, ये White Mosaic साइड थोड़ा इधर ले आना। तो इसकी लेंथ देख सकते हैं। ये जो खेत है लगभग औसत जो है इसका 40 से 45 सेंटीमीटर लेंथ रहती है। ये हमने एक प्रोडक्ट यहाँ पे निकाला और उसकी लेंथ देखी हमने ऑलमोस्ट 37 सेंटीमीटर है, सैंतीस सेंटीमीटर इसकी लंबाई है। दूसरा सिलेंड्रिकल है, इसकी, इसका अगर स्ट्रक्चर देखेंगे तो सिलेंड्रिकल है। तीसरी जो बात हम करते हैं मूली के बारे में कि इसकी जो लेटरल रूट्स होती हैं, जो साइड से रूट्स निकलती है, तो खासकर White Mosaic की ये खासियत है कि इसमें जो लेटरल रूट्स हैं उसकी ग्रोथ ज़्यादा नहीं है, उसकी ग्रोथ बेहद कम है। इस पर थोड़ा फोकस कर सकते हो। और एपिकल रूट जो है, जो इसकी जो सिंगल रूट है, उसकी डेवलपमेंट होती है, तो इसको एक अच्छा स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है। प्रोडक्ट डेवलपमेंट, प्रोडक्ट का स्ट्रक्चर बेहतरीन है, जो मार्केट वैल्यू के हिसाब से बिल्कुल आपको सिलेंड्रिकल, दूधिया सफ़ेद, बिना किसी जड़ों के, लेटरल जड़ों के, जिसे हम देसी भाषा में मूछे बोल देते हैं, बिना किसी उसके, तो कहीं ना कहीं एक क्वालिटी प्रोडक्ट निकल के आता है। दूसरी हम बात करें, हमने ये वेट वेइंग बैलेंस आपके सामने रखा है। दो मूली का औसतन वेट लगभग 900 ग्राम यहाँ पे आ रहा है, तो वेट में भी ये मूली मार्केट वैल्यू को मीट करती है। आगे हम आपको दिखाएंगे कि कई बार जो मूलियाँ होती हैं, भाई यहाँ पे ले आना, कई बार जो मूलियाँ होती हैं उन वो हरी हो जाती हैं यहाँ से निकलने के बाद। ये लाइव आपको प्रोडक्ट का डिस्प्ले कर रहे हैं। इसकी अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे कहीं से भी हरी नहीं हुई है, वरना कई मूली निकलने के बाद हरी हो जाती है। तो कहीं ना कहीं अगर बात करें तो इस प्रोडक्ट की फील्ड होल्डिंग कैपेसिटी भी अच्छी है। दूसरी बात करें, जब हमने मार्केट में ये कट के जब मंडियों में आई तो अड़तियों का रुझान ये था कि क्रिस्पी टेस्ट है, पंजेंसी कम है, तो कहीं ना कहीं कस्टमर इसको लाइक करता है। वो जब दूसरे मार्केट्स में इसको ले जाते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन वैल्यू में भी इसकी पंजेंसी बढ़ती नहीं है, खाने में क्रिस्पी रहती है, टेस्टी रहती है। तो वहाँ कहीं ना कहीं अड़तियों ने भी इसका चुनाव किया और इसकी वैल्यू मार्केट के जो फीडबैक आते हैं उनसे हमको बताई। आज आपको सीधा हम किसान भाई से मुलाकात कराएंगे जिन्होंने हमारे ये डेमो अपने खेत में लगाए और उनका क्या इसके बारे में विचार है। काफ़ी सालों से किसानी कर रहे हैं, काफ़ी प्रोग्रेसिव किसान हैं, उन्हीं से सीधा जानते हैं प्रोडक्ट के बारे में उनकी क्या राय है। राजकुमार जी, प्रोडक्ट के बारे में सीधा अभी आप डायरेक्ट जुड़े हुए हैं हमारे किसान भाइयों से, जो आपका अपना व्यू है प्रोडक्ट के बारे में वो बताइएगा। पहले गांव कौन सा है, अपने बारे में थोड़ा बताइए, कब से किसानी कर रहे हैं बता सकते हैं।
सबसे पहले तो सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार।
और मेरा नाम राजकुमार है, मैं बल से हूँ, डिस्ट्रिक्ट मंडी। एक्सपीरियंस तो बहुत कुछ बोलता है कि जब हम जैसे खेती किसी चीज़ की भी करते हैं, शुरू करते हैं तो हमें ये लगता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा और जल्दी से जल्दी प्रोडक्ट लें। इसलिए जैसे छोटी सी बात है कि मेरे पास सेमिनस कंपनी से कर्मचारी आए कि हमारी मूली बीजो जी भैया आप। तो आम कंपनी वाला यही बोलता है, कोई भी कंपनी है वो यही बोलते है कि हमारी मूली बहुत अच्छी है। मैंने भी मूली ली, उन्होंने डेमो के तौर पे दिया, मैंने मूली ली। एक मेरा खेत है यहाँ साथ में, काफ़ी बड़ा खेत है। जैसे आम मूली हम बीजते हैं, मैंने बढ़िया उसमें बीड़े रीड़े बनाई और बढ़िया उसको सगाई करके तैयार करके एक बराबर मूली बीज दी। एक साइड मैंने सेमिनस कंपनी की मूली बीज दी, एक साइड मैंने आम मूली बीजी, जैसे आम बीजते आए हैं। बट जब मैंने उस चीज़ का और सेमिनस कंपनी का बीज मूली जो देखी और आम मूली जो देखी तो उसमें पंद्रह दिन का फ़र्क पाया गया, पंद्रह बीस दिन का। आई I mean mean, मेरा मतलब ये है कि सेमिनस कंपनी की जो मूली थी वो बहुत ही सुंदर और बहुत अच्छी और जल्दी आई। आई I mean mean, दूसरी मूली को निकलने में कम से कम अभी पंद्रह बीस दिन और लगने थे। इसलिए मुझे उस मूली का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ और जो मूली निकलनी थी वो मुझे वहाँ से बिना तैयार हुए निकालनी पड़ी, क्योंकि आगे मैंने जो बीजना था उसमें मेरा खेत लेट हो रहा था। इसलिए मैं सभी किसान भाइयों से कहना चाहता हूँ कि आम जो बीज आता है कि हम ये बीजेंगे, हम वो बीजेंगे, कंपनी वाली अपनी ऐड देते हैं भैया आप ऐसा करो जी, लेकिन मैं ये बोलना चाहता हूँ, ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने ये मूली बीजी और मुझे एक ऐसा एक्सपीरियंस हुआ इससे कि सेमिनस कंपनी की जो मूली है वो बहुत अच्छी है। आप लंबाई देखो, आप इसकी सुंदरता देखो। आई I mean mean, हम सिंपल भाषा में दुकान में मूली लेकर जाते हैं तो उसमें क्या होता है, बहुत सारी जड़ें होती है, तो दुकानदार लेने से मना करता है या ग्राहक नहीं ले पाता है, यार ख़राब हो गई है मूली। लेकिन ऐसा नहीं है। एक चीज़ और भी है, जैसे हमारी आम मूली जो है वो ज़मीन से जब ऊपर उठती है तो जितना वो ऊपर उसका हिस्सा रहता है वो पोली हो जाती है रूह की तरह। आई I mean mean, कुछ हरा हरापन आ जाता है और कोरे की वजह से ख़राब हो जाती है। मैं आपको सर ने भी आपको दिखाया, उस मूली को आप देखेंगे काफ़ी समय हो गया इसको ज़मीन से बाहर, लेकिन सूत भर कमी नहीं आई इसमें। इसलिए मैं सभी किसान भाइयों से प्रार्थना करता हूँ, चाहे रिक्वेस्ट समझो चाहे जैसा मर्जी समझो, अगर आपको ज़्यादा फ़ायदा लेना है तो आप सेमिनस कंपनी को, कंपनी का जो बीज है उसको लगाओ और सबसे ज़्यादा फ़ायदा पाओ। धन्यवाद।
तो किसान भाइयों, अभी आपने सीधा जो यूज़र फार्मर हैं उनका फीडबैक सुना। आशा करता हूँ आपने अपना भी एक डिसीज़न बनाया होगा। मार्केट में कई प्रकार के प्रचार चलते रहते हैं, बट आज हमने सेमनिस कंपनी वालों ने, बायर सेमनिस कंपनी वालों ने आपको सीधा खेत से एक कोशिश थी कि विश्वास तभी बनेगा, सीइंग इज़ बिलीविंग, जब तक आप देखेंगे नहीं विश्वास नहीं बनेगा। तो काफ़ी प्रोग्रेसिव फार्मर है, इनका गांव में काफ़ी नाम भी है। उन्होंने एक तरह से अपनी मोहर लगा दी है इस प्रोडक्ट पे। हमने इसको वास्टली कुल्लू में भी टेस्ट किया है। कुल्लू के किसान, कांगड़ा के किसान, मंडी के किसान, ऊना के किसान इस पे इसका चुनाव कर चुके हैं और बेहतर रिजल्ट इन्होंने देखे और इसको दो साल से अपना रहे हैं। तो आप लोग भी इस पे अपना सकते हैं। एक अर्ली वैरायटी है जो कि लगभग 45 से 50 दिन में तैयार हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं आपको खेत जल्दी खाली करने का मौका मिल जाएगा, दूसरी क्रॉप लगाने का भी मौका मिल जाएगा। तो कहीं ना कहीं आमदनी का सौदा है। दूसरा इन्होंने जैसे बताया फील्ड होल्डिंग कैपेसिटी, जैसे ये बता रहे थे हरी नहीं हो रही है, ऊपर आने के बाद भी पोली नहीं हो रही है, मतलब टेस्टलेस नहीं हो रही है, क्रंची रहती है फिर भी, तो वो इसकी दर्शाता है फील्ड होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी है। तो कहीं ना कहीं एक बेहतरीन प्रोडक्ट आप लोगों के पास दोबारा सेमनिस बायर कंपनी लेके आई है। ये हमारी कोशिश रहती है आभासीय श्रृंखला के द्वारा, क्योंकि अभी वैश्विक महामारी का दौर चला हुआ है, तो हम किसानों को पहले बुलाया करते थे, सीधा दिखाया करते थे। उसकी बजाय डायरेक्ट आपकी कन्वीनियंट के लिए, आपकी सहूलियत के लिए, आपके फिंगर टिप पे दोबारा, आपकी मोबाइल की स्क्रीन पे हम दोबारा प्रस्तुत ये प्रस्तुति लेके आए। आगे भी नए नए प्रोडक्ट जो भी हैं और किसानों को खेती, प्रगतिशील खेती में कैसे बढ़ना चाहिए आगे बताते रहेंगे। जुड़ने के लिए धन्यवाद। मैं Nikhil Singh, territory manager Seminis. Thank you.